Hey viewers, welcome back to your own channel Target Bullseye. आज बात करते हैं इस वीडियो में metro brands limited company के बारे में। बने रहिए वीडियो में आखिरी तक, क्योंकि कंपनी के बारे में जानेंगे सबसे पहले, उसके बाद देखेंगे इसके फंडामेंटल और टेक्निकल कैसे निकल के आ रहे हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो ये कंपनी इंडिया की largest pan India footwear retailers में से एक है। और अगर हम लोग बात करें तो इनके काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्रांड अपील रहे हैं कंज्यूमर सेगमेंट में। साथ ही साथ ये कंपनी आपके पहले ऑफलाइन काम कर रही थी, अभी वहीं ये कन्वर्ट हो रही है आपके ओमनी चैनल में, जहाँ से ये अपने फुटवेयर और जितने भी एक्सेसरीज़ हैं उनके रिटेलर के तौर पे आपको काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ इनके पास वाइड रेंज ऑफ ब्रांड्स हैं और प्रोडक्ट्स हैं जो कि आपको हर एक एज ग्रुप और हर एक ओकेजन के लिए प्रोडक्ट्स बनाते हुए नज़र आएंगे। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये कंपनी के बारे में, तो platform has a choice of third party brand looking to expand in India. तो अभी ये लोग कोशिश में लगे हुए हैं कि आपको ये थर्ड पार्टी के भी जितने भी ब्रांडेड प्रोडक्ट्स होते हैं वो भी आपको ये अपने, आप कह सकते हैं कि प्लेटफॉर्म पे ये दिखा सके। उसके बाद यहाँ पे हम लोग देखें नेक्स्ट, तो ये है आपके कि कब कंपनी स्टार्ट हुई थी। 1955 में इन्होंने अपने स्टोर्स बनाए थे, या फिर आप कह सकते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। उसके बाद 1977 में इस कंपनी ने अपने इनकॉर्पोरेशन किए हैं और यहाँ से इन्होंने 2000 में अपने फर्स्ट ब्रांड आप कह सकते हैं मोची को लॉन्च किया था। Then इनके सेकंड ब्रांड आप देख सकते हैं वॉकवे का सेकंड जो 2009 में आपको लॉन्च होता हुआ नज़र आया है। उसके बाद यहाँ हम लोग देखें तो लॉन्च हुआ था इनका ई कॉमर्स साइट आप कह सकते हैं, जहाँ पे इन्होंने 100 स्टोर्स भी आपको लॉन्च करते हुए नज़र आए थे, जो कि 2010 में। उसके बाद इन्होंने अपने जो 100 स्टोर्स को 200 में कन्वर्ट किया 2012 में। Then आप देख सकते हैं इन्होंने टाई अप किए थे क्रॉक्स के साथ, इन्होंने टाई अप किया है 2015 में, और जहां से इन्होंने वापस से अपने बिजनेस को काफ़ी बेहतरीन तरीके से एक्सपैंड किया है, जहां से इनके 550 स्टोर्स आपको बाय 2020 देखने को मिले थे। अब अगर हम लोग बात करें 2021 की, तो यहाँ पे इनके स्टोर्स हो चुके हैं 600 और इन्होंने अभी जस्ट इनकी लिस्टिंग भी हुई है बीएसई और एनएसई के ऊपर। साथ ही इन्होंने अपने टाई अप्स किए हैं आपके फिल्ट फ्लॉप के साथ। अब अगर हम लोग बात करें तो इनके काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग इनके प्रेजेंस रहे हैं अक्रॉस द सिटीज़, जहाँ पे 140 सिटीज़ हैं, 30 states, states and union territories and वहीं पे 629 स्टोर्स हैं। अब उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, तो ये आप देख सकते हैं ये आपके वन स्टॉप शॉप सॉल्यूशंस रहे हैं ऑल द फुटवेयर्स नीड. तो यहाँ आपके मेट्रो के आपको मिलते हैं मोची, क्रॉक्स एंड वॉकवेज। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे जो टारगेट कस्टमर्स रहे हैं मेट्रो के लिए, वहाँ पे आपके टारगेट कस्टमर्स बन के आ रहे हैं फैमिली, वही मोची के लिए यूथ एंड क्रॉस क्रॉक्स के लिए बात करें तो प्रीमियम, और यहाँ पे वैल्यू फॉर्मेट है वॉकवे के लिए।
बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं नंबर्स ऑफ स्टोर्स, इनके जितने भी चारों ब्रांड के अंदर कितने नंबर्स ऑफ स्टोर्स हैं वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। बाकी कितने सिटीज़ में भी अवेलेबिलिटीज़ हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे 123, 81, 82 एंड 40 रिस्पेक्टिवली। बाकी इनके जो हर एक प्रोडक्ट की जो प्राइस रेंज है, एक on an average price range, वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। थाउजेंड से टेन थाउजेंड के आसपास आपको इनके मेट्रो के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। वहीं साथ ही सिमिलर आपको मोची के भी। उसके बाद क्रॉक्स की बात करिए, फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड से स्टार्ट होकर सिक्स थाउजेंड तक आपको इनके प्रोडक्ट्स मिलते हैं। जहाँ ये लोग बात करें वैल्यू फॉर्मेट के बारे में वॉक अवे के लिए, तो यहाँ आपको थ्री फिफ्टी से इनके जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो स्टार्ट होते हैं और थ्री थाउजेंड एंड फाइव हंड्रेड के आसपास तक का इनका मैक्सिमम जो है वो प्राइस है। उसके बाद यहाँ पे देखें तो इनके जो स्टोर्स के साइज़ या आप कह सकते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के जो साइज़ हैं बाय स्क्वायर फीट वो आपके यहाँ सामने नज़र आ रहे होंगे। उसके बाद अब हम लोग यहाँ देखते हैं जो पैन इंडिया इनके प्रेजेंस रहे हैं उसके बेसिस पे जोन वाइज की बात करें तो वेस्ट में आपके 32%, साउथ में 31%, वहीं आपके नॉर्थ में 24% और ईस्ट की बात करें तो 13% के आसपास यहाँ पे इनका प्रेजेंस रहा है। वहीं अगर हम लोग यहाँ बात कर ले टीयर वाइज जो सिटीज़ हैं उनके बेसिस पे, तो मेट्रो सिटीज़ में 33% है, टीयर टू की बात करें 25%, टीयर वन की बात करें 31% एंड टीयर थ्री की बात करें तो ये आपको 11% नज़र आएंगे। उसके बाद आप यहाँ पे बाकी देख सकते हैं जिस तरीके से इनका अलग अलग लोकेशन वाइज भी इनकी ब्रेकअप्स आपके सामने हैं। जैसे हाई स्ट्रीट की बात करते हैं तो 52% है, वहीं मॉल्स में इनके जो अवेलेबिलिटीज़ है वो 44% है। एस आई एस की बात करें 3% एंड एयरपोर्ट की बात करें तो 1%। बाकी यहाँ पे आपको ये चीज़ें नज़र आएंगी प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग हो गए या फिर थर्ड पार्टी और या फिर आप कह सकते हैं ओन ब्रांड के अकॉर्डिंग, या आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि आपके जो category wise that means womens के, मेंस के, यूनिसेक्स एक्सेसरीज एंड किड्स के। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं इस कंपनी के लिए, इस शेयर के लिए एनालिस्ट की क्या राय निकल के आ रही है। तो हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट आपको अभी बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं। बाकी आपको क्या करना है वो आपको बेहतर तरीके से पता है, क्योंकि हम लोग हर एक वीडियो में यही कहते हैं कि आपको बिफोर द इन्वेस्टमेंट आपको करने हैं रिसर्च, एनालिसिस और साथ ही साथ अपने फिनेंशियल एडवाइज़र से कनेक्ट करना है अगर आपके पास कोई है तो। अब उसके बाद यहाँ पे देखें इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करें तो 2019 एंड उसके बाद 20 और 21 की बात करें तो ये आप देख सकते हैं जो इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस निकल के आ रहे हैं वो है आपके I N R crore में। तो ये इस साल आपको जो नंबर्स हैं वो आपको डिप में देखने को मिले हैं। इस साल इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आपको थोड़ी सी कमी देखने को ज़रूर मिली है। उसके बाद अगर अब हम लोग gross profit and gross margin की बात करते हैं तो ये आप देख सकते हैं जो इनके ग्रॉस प्रॉफिट के ग्रॉस प्रॉफिट के जो नंबर्स हैं उनमें भी आपको डिक्लाइन देखने को मिल रहे हैं। जहाँ पे ये एफ वाई नाइनटीन में सिक्स सिक्सटी एट करोड़ के आसपास थे, वहीं एफ वाई ट्वेंटी में सेवन हंड्रेड फोर्टीन और इस साल अगर बात करें तो ये है आपके फोर हंड्रेड एंड फोर्टी करोड़ के लगभग।
एबिटा एंड एबिटा मार्जिन भी आपके सामने है। अगर हम लोग एबिटा की बात करें तो इसमें भी आपको सिमिलर चीज़ें यहाँ थोड़ी सी डिक्लाइन तो ज़रूर देखने को मिली ही है। वहीं एबिटा मार्जिन की बात करें तो परसेंटेज वाइज आपके 27 टू 28 परसेंट जहाँ ये हुआ करते थे 27.7 परसेंट के आसपास, वहीं आपके एफ आई ट्वेंटी में थोड़े से आपको और कम होते हुए दिखे हैं 27.5 परसेंट एंड then आपके इस साल की बात करें तो 21.4 percent. PAT and PAT margin की बात करें तो पैट में आप देख सकते हैं जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है इनमें भी आपको डिक्लाइन मिला है, बट हाँ कंपनी के जो प्रॉफिट हुए हैं वो आप ये नहीं कह सकते कि नेगेटिव में रहे हैं, बट हाँ 65 करोड़ के आसपास का इनका जो है वो पैट निकल के आया। वहीं पैट मार्जिन की बात करें तो ये 8% के आसपास है इस साल के। R O E percentage and R O C E percentage के बारे में अगर बात करते हैं तो ये भी आपको पिछले दो साल के नंबर से आपको यहाँ हल्के थोड़े आपको वीकनेस तो ज़रूर देखने को मिले हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं बाकी जो ऑपरेटिंग कैश फ्लो जो है इनके पास, दैट मीन जो कैश फ्लो है इनके पास वो कितने अवेलेबल हैं, तो वो उसमें भी आपको हल्की सी एक डिक्लाइन नज़र आई है। तो ओवरऑल आपको कंपनी ने इस साल जो रहा है इनका बिजनेस वो थोड़ा सा आपको वीक ज़रूर नज़र आया है। उसके बाद अगर अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे, तो क्वार्टर थ्री के इनके रिजल्ट्स आ चुके हैं। उस बेसिस पे अगर देखें तो क्वार्टर थ्री के जो नंबर्स हैं पिछले आप कह सकते हैं कि quarter three F Y twenty one से अगर हम लोग कंपेयर करना चाहें तो ये आपके स्टैंड अलोन है and this side is consolidated one. तो यहाँ पे भी आप देखेंगे परसेंटेज वाइज यहाँ आपको तीनों ही चीज़ों चीज़ों में जंप देखने को मिले हैं, जैसे कि रेवेन्यू, एबिटा एंड पैट, तीनों की बात करते हैं तो जहाँ पे 62%, 79% एंड then 62 to 63% के आसपास का यहाँ आपको जंप नज़र आया। बाकी आप जो नंबर्स हैं वो आप वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं। अब उसके बाद बात करें जो इनके स्टोर्स रहे हैं वो किस तरीके से आपको नंबर वाइज आपको बढ़ते हुए दिखे हैं, तो वो हमने पहले भी डिस्कस किया है। रफली अगर यहाँ पे देखना चाहें तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पहले आपके एफ वाई नाइनटीन की बात करें तो नाइन परसेंट के आसपास के यहाँ पे आपको जंप नज़र आया था। जो इनके न्यू ओपन हुए थे, जितने भी स्टोर्स न्यू ओपन हुए वो 95 थे, क्लोज जो हुए थे वो 10 थे। उसके बाद एफ वाई ट्वेंटी में ये भी आपको वो देख, देखने को मिले हैं जहाँ पे सिक्स परसेंट का जंप नज़र आया है। उसके बाद आप देख सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी वन की बात करें तो यहाँ पे भी आपको सेवन परसेंट का जंप नज़र आ रहा है। तो उसी तरीके से आपको कुछ इनके न्यूली ओपन आपको स्टोर्स नज़र आएंगे एंड कुछ ऐसे स्टोर्स रहे हैं जो आपको शट होते हुए भी नज़र आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं इनके जो sales and profit profit growth percentage है उनमें आपको काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिले हैं। ये दोनों ही चीज़ें आपको नेगेटिव में नज़र आ रहे हैं। बाकी यहाँ पे ये चीज़ देखें तो ये कंपनी आपको एक डेट फ्री कंपनी के तौर पे अभी फ़िलहाल काम करती हुई नज़र आ रही है, जो एक इसमें और आप कह सकते हैं कि ये एक अच्छी चीज़ देखने को मिली है। कैश फ्लो की अगर हम लोग बात करें तो कैश फ्लो आपके पास अभी 83.38 करोड़ के आसपास है।
साथ ही साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर बात करें तो मोस्ट ऑफ द जो होल्डिंग्स है वो आपको प्रमोटर्स के पास नजर आएंगे, देन आपको पब्लिक के पास ट्वेंटी परसेंट की होल्डिंग, उसके बाद बात करें एफ आई आई के पास फोर परसेंट है, बट डी I S के पास आपको बहुत मिनिमम नंबर्स में नज़र आ रहे हैं जो कि है टू परसेंट के लगभग। वहीं अगर देखें कौन कौन से टॉप म्यूचुअल फंड्स हैं जो यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो ये रहे आपके चार टॉप म्यूचुअल फंड्स जो इन्वेस्टमेंट करते हुए दिख रहे हैं। The first one is from I D F C hybrid equity fund direct growth जिनके वन पॉइंट टू फाइव परसेंटेज के आसपास इन्वेस्टमेंट है। The second one is H D F C retirement savings fund hybrid equity plan direct growth जिनके वन पॉइंट वन एट है। उसके बाद आप देख सकते हैं कोटक इमर्जिंग है and the last one is Aditya Birla Sun Life जिनके ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन परसेंट के आसपास इन्वेस्टमेंट है। तो ये रहे ओवरऑल कंपनी के जो भी फंडामेंटल्स थे वो किस तरीके के हैं। अब बात करते हैं हम लोग चार्ट के ऊपर। चार्ट पे चलने से पहले अगर आपको वीडियो ये आखिरी में अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। बाकी अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अगर आपके पास कोई सजेशंस भी रहते हैं वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। So the next is chart. तो चार्ट के ऊपर अगर अब हम लोग देखते हैं, जब से इसकी लिस्टिंग हुई है तब से ये आपको, आप कह सकते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से शेयर में आपको एक अप मूव होता हुआ नज़र आया है। बट हाँ, इस आप दो दिन पहले आप देखेंगे यहाँ पे आपको थोड़ी गिरावट भी देखने को मिली है। और अगर आप, अब हम लोग आज की बात करें तो यहाँ से आपको थोड़ा आप कह सकते हैं कि अगर थोड़ा और नीचे के लेवल पे आपको मिलता है तो आपके लिए वेल एंड गुड होगा, ताकि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके आगे की तरफ आप जो भी है वो चीज़ें कर सकते हैं। तो बने रहिए इसमें, इस शेयर के ऊपर अपनी नज़र बनाए रखिए ताकि आपको एक अच्छा, आप कह सकते हैं कि आपको एक सपोर्ट अच्छा नज़र आए और वहाँ से आप इन्वेस्टमेंट कर सकें। अगर 561 के प्राइस पे भी आपको नज़र आते हैं जो यहाँ निकल के आ रहा है 551, 561 के आसपास, तो भी आप यहाँ से धीरे-धीरे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट अपने कर सकते हैं। बाकी आपको आने वाले टाइम में ये शेयर आपको बेहतरीन रिटर्न बना के दे सकता है। बाकी आपने इसके फंडामेंटल्स देख लिए हैं, टेक्निकल देख लिए हैं, बाकी इट्स अप टू यू कि आपको क्या करना है इस शेयर में। चलिए आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.